Sixth. Students, in study class we studied about types of community and now we have to start diversity in India. कल के क्लास में हमने क्या पढ़ा था? टाइप्स ऑफ कम्युनिटी पढ़ा था, कम्युनिटी के प्रकार को। आज क्या पढ़ना है? Diversity In India, भारत में विविधता। डाइवर्सिटी मीन्स विविधता या अनेकता होता है, तो भारत में अनेकता या विविधता को हम पढ़ने जा रहे हैं। लिखा है India is a large country extending from Kashmir to Kanyakumari and from Arunachal Pradesh to Ankleshwar. India जो है एक बहुत ही बड़ी कंट्री है और उसका विस्तार कहाँ से है? कश्मीर, नॉर्थ में कश्मीर में से लेकर के साउथ में कन्याकुमारी तक, और अरुणाचल प्रदेश ईस्ट में है, अंकलेश्वर गुजरात में बसा है वेस्ट में। तो ईस्ट से लेकर के <clears throat> वेस्ट तक जो है इसका एक्सटेंड बहुत ही लार्ज है, इसलिए इंडिया को लार्ज कंट्री बताता है। आगे लिखा है variety of climatic conditions, soils, irrigation methods, cultural and religious background symbolize diversity in various field. कह रहा है कि भारत के जो विभिन्न प्रकार के क्लाइमेटिक कंडीशंस किसको कहते हैं, किसी भी एरिया का सर्दी गर्मी यानी कि कोल्ड हॉट और जो रेनफॉल होता है या प्रेसिपिटेशन ह्यूमिडिटी वगैरह जो है, तो उन सबको देखते हुए किसी भी जगह का क्लाइमेटिक कंडीशन डिफाइन किया जाता है कि यहाँ का क्लाइमेट हॉट है, यहाँ का क्लाइमेट कोल्ड है, इस तरह के यहाँ का ह्यूमिड क्लाइमेटिक कंडीशन है, तो ये निर्धारित किया जाता है। तो वेरा इंडिया में बहुत सारे स्टेट हैं और हर स्टेट का क्लाइमेटिक कंडीशन थोड़ा थोड़ा डिफर है। अब सॉइल भी हर कंट्री का अलग अलग है, अभी आपको हम एक मैप्स के थ्रू बताएंगे। इरिगेशंस मेथड्स भी अलग हैं, cultural cultural and religious background ये भी हर अलग अलग स्टेट में अलग अलग है। तो ये कह रहा है symbolize diversity in various field. अब ये सब जो चीज़ें हैं वो इंडिया के विभिन्न क्षेत्रों में विविधताओं का संकेत देते हैं। Let's students we see a map. Students you can see here, ये जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक बताया गया था एक्सटेंड, सबसे नीचे में और थोड़ा नीचे होगा, मैप में दिख नहीं रहा, फिर सेटिंग चेंज करना होगा। ये अरुणाचल प्रदेश ईस्ट में हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये नॉर्थ, सॉरी ये नॉर्थ हो गया, यहाँ पे नीचे में साउथ हो जाएगा, ये ईस्ट हुआ, और ये गुजरात अंकलेश्वर यहाँ पे है तो ये वेस्ट में। तो इस तरह से इंडिया एक लार्ज कंट्री है, ये आप मैंने आपको बताया। उसी के साथ आपका बुक ने लिखा है कि वेराइटी ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशन, सब इसको देखेंगे। जैसे आप सब जानते हैं जम्मू कश्मीर में क्या है, जम्मू कश्मीर में ठंडी अधिक पड़ती है। ये साउथ एरिया जो है यहाँ पे क्या गर्मी अधिक पड़ती है, तो ये चीज़। दूसरी चीज़ है जो कोस्टल रीजन है वहाँ पे, ये सब जो कोस्टल रीजन है यहाँ पे सालों भर moderate climatic condition, moderate means सामान्य प्रकार का रीजन चाहे जो भी हो, जोग्राफिकल रीजन है, भौगोलिक कारक है, उसे मैं ज्योग्राफी में आपको बताऊंगी कि क्या कारण है कि ऐसा ऐसा क्लाइमेटिक कंडीशन इन सभी यहाँ नॉर्थ में ठंडी, साउथ में तो गर्मी पड़ती है साल के अधिकांशतः महीने में, नॉर्थ में ठंडी साल के अधिकांशतः महीने में, साउथ में गर-, गर्मी, जबकि अन-, अनदर जो कोस्टल रीजन है इन सभी क्षेत्रों में सामान्य टेम्परेचर, आखिर क्या कारण है वो मैं ज्योग्राफी में बताऊंगी। नेक्स्ट अगर सॉइल की बात करें तो ये जो महाराष्ट्र और गुजरात वाला रीजन है यहाँ पे ब्लैक सॉइल पाया जाता है। आप अगर इनको देखेंगे ये जो प्लेन एरिया जितना भी ये है, ये प्लेन एरिया में एलुवियल सॉइल पाए जाते हैं। वैसे ही अलग-अलग स्टेट में, सब अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग प्रकार की सॉइल पाए जाती है। इरिगेशन मेथड, जहाँ पे एलुवियल सॉइल है, अब इन क्षेत्रों में आप जानते हैं नदियाँ भी काफ़ी मात्रा में पाई जाती है, तो पानी बड़ी आसानी से मिलती है, तो नहरों के थ्रू इरिगेशन किया जाता है, नहरों से खेतों की सिंचाई की जाती है। दूसरे सोर्स हैं मोटर या पंप वगैरह लगा करके भी पानी खींची जाती है ज़मीन के अंदर से। जबकि जो पहाड़ी बेल्ट है इन सभी क्षेत्रों में स्प्रिंकलिंग मेथड है या बांस से एक टनल टाइप का बनाया जाता, पाइप टाइप का बनाया जाता है, उससे भी पानी पटाई जाती है और सिर्फ प्लांट के जड़ों में, रूट में ही पानी डाली जाती है। आप जैसे अपने यहाँ देखते हैं कि पानी खुला और पूरे खेत में फैलता जा रहा है, वैसा पूरे फील्ड में फैलता जा रहा है, वैसा नहीं होता है। कई जगहों पे प्लांट की जड़ों में ही सिर्फ पानी डाला जाता है जहाँ वाटर की स्कार्सिटी होती है। तो ये सब डिफरेंट मेथड इरिगेशन के देखें, सॉइल को देखें, क्लाइमेटिक कंडीशन को देखें। अगर हम कल्चरल डाइवर्सिटी को की बात करें और रिलीजियस बैकग्राउंड की, तो अलग-अलग स्टेट में अपने अलग-अलग धार्मिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम मनाए जाते हैं। So let's students we move toward the text. अब यहाँ पे हमें ये पढ़ना है, इन चीज़ों को पढ़ा हमने कि इनको पढ़ लिया, वैरायटी ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशंस और लार्ज कंट्री के बारे में भी, इसके बारे में भी पढ़ लिया, soils, irrigation method, cultural and religious background. अब ये क्या कर रहा है, symbolise diversity in various field, Bharat के विभिन्न क्षेत्रों में विविधता को दिखाते हैं। If you try to observe the food habits of the people, अगर आप कंट्री के फूड हैबिट को ऑब्जर्व करें तो आप देखेंगे जम्मू कश्मीर में क्या है, लोग कॉफ़ी अधिक पीते हैं। उसी तरह से बिहार और यूपी में हमारे यहाँ वीट एंड राइस अधिक उगता है, तो हम लोग क्या खाते हैं, वीट एंड राइस खाते हैं। कल आपको बताए थे बंगाल में फिशरीज अधिक, मछली ज़्यादा लोग पालते हैं, तो फिश एंड राइस, और राइस भी वहाँ पे उगता है हमारे यहाँ की तरह, तो फिश एंड राइस अधिक खाते हैं। तो फूड हैबिट जो है, या साउथ में इडली डोसा ये सब भी आप जानते हैं खाते हैं, ये चीज़ हुआ। या the clothes they wear, और जो क्या बोला जाता है कि कपड़े वो पहनते हैं। अब कपड़ा पहनता है, जहाँ गर्मी अधिक पड़ती है वहाँ कॉटन क्लॉथेज, जहाँ ठंडी अधिक पड़ेगी वहाँ पे क्या बोला जाएगा, वुलन क्लॉथेज। उसके बाद जहाँ के कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, जो रीति रिवाज जहाँ के लोगों की अलग अलग है, कहीं थोड़ा पर्दा सिस्टम्स है तो वहाँ पे चुनी लहंगा इस तरह के कपड़े पहनते हैं लोग। तो क्लॉथेज वियर करने का भी डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल है लोगों का। उसके बाद आगे है the sorry work they do in different parts of the country, और काम जो कंट्री के विभिन्न हिस्सों में अलग अलग काम है। सच एज प्लेट्यू रीजन है तो प्लेट्यू रीजन के लोग ज़्यादातर इंडस्ट्रियल वर्क इंडस्ट्रियल वर्क में इन्वॉल्व हैं। प्लेन रीजन में एग्रीकल्चरल वर्क, खेती प्लेन एरिया में अधिक होती है, एग्रीकल्चरल वर्क लोग अधिक करेंगे। तो अलग अलग क्षेत्रों में इस तरह से काम करने का भी तरीका लोग, कोस्टल एरिया में लोग फिशरीज करेंगे, मछली पालन करने का काम करते हैं। एरिया के हिसाब से लोगों का काम बटा हुआ है, तो काम भी करने का तरीका अलग अलग कंट्री। पहाड़ी क्षेत्रों में लोग प्लांटेशन करते हैं, जैसे कॉफ़ी उगाना, टी उगाना, रबर उगाना, ये सब चीज़ें उगाने का काम करते हैं पहाड़ी क्षेत्रों में अधिकांशतः लोग। तो काम भी कंट्री के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में लोग अलग अलग करते हैं। You will clearly notice the variety and diversity, the variety of diversity of different region, sorry variety and diversity of different region है। तो आप बड़े आराम से बड़े साफ तरीके से नोटिस करते हैं कि इस तरह से जो अब जितने भी चीज़ देखे, food they eat, the clothes they wear and the work do in different parts of the country, ये सब जो अलग अलग प्रकार की चीज़ें हैं, तो ये बहुत आप नोटिस किए कि भारत में अलग अलग प्रकार हैं और अनेकता हैं विभिन्न क्षेत्रों में। Even with in a region, आप अगर किसी एक ही क्षेत्र की बात करें, यहाँ तक कि आप अपने स्टेट बिहार का ले लीजिए, अब बिहार के लोगों का जो लाइफ स्टाइल है इज़ वेरी मच डिफरेंट, वह भी अलग है, बिहार में ही अलग अलग है। कैसे? रूरल एंड अर्बन एरियाज में रूरल एरिया का लाइफ स्टाइल अलग है, अर्बन एरिया का जो लाइफ स्टाइल है अलग है। इसका कारण क्या है? कारण यह है कि अर्बन एरिया में लोगों का काम करने का तरीका अलग है। अर्बन एरिया के लोग अधिकांशतः ऑफिस जाते हैं, उनका टीचिंग का काम करना है या उनका हेल्थ सर्विस करनी है या अदर तरह के इस तरह के जितने भी ऑफिशियल वर्क करने हैं, तो उनका लाइफ स्टाइल अलग होगा। और शहरों में अधिक सुविधा होने की वजह से उनका लाइफ स्टाइल एडवांस होता है। रूरल एरिया में थोड़ी सुविधाएँ कम होती है, जिसकी वजह से उनका लाइफ रूरल एरिया वाले का सिंपल होता है। तो एक स्टेट बिहार का ही बात करें तो शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में लाइफ स्टाइल डिफर हो जाता है। It is so because the life style of the people is directly related to their physical surrounding. अब यहाँ पे कह रहा है कि ऐसा इसलिए होता है, डिफरेंट डिफरेंट लाइफ स्टाइल है लोगों का या अलग अलग डाइवर्सिटीज़ जो है, ये डाइवर्सिटी होने का कारण क्या है, जो पीपल हैं डायरेक्टली किस चीज़ से related, their physical surrounding. Physical surrounding का मतलब अबायोटिक नेचुरल थिंग्स, जैसे कि सॉइल हो गया, एयर हो गया, सनलाइट हो गया, वाटर हो गया, अगर रिलीफ फीचर की बात करें तो प्लेन एरिया हो गया, प्लेटिव एरिया, माउंटेन एरिया हो गया, जैसा कि ऊपर के एग्जाम्पल में हमने आपको थोड़ा बहुत समझाया है इन सभी कारणों को। तो इन कारणों की वजह से लोगों का लाइफ स्टाइल अलग अलग जगह पे चेंज हो जाता है। इन्फ्लुएंस्ड बाय वेरियस, अब प्रभावित है ये डाइवर्सिटी किन चीज़ों से? हिस्टोरिकल, ऐतिहासिक कारणों से, जोग्राफिकल, भौगोलिक, सोशल, सामाजिक, इकोनॉमिक फैक्टर, आर्थिक कारकों से ये जो प्रभावित है हमारा life style. The diversity is diversity in India has provided us a provided us a glorious past. चाहे जिन कारणों से प्रभावित है इंडिया में काम करने का तरीका, खान पान का तरीका, वेशभूषा, कपड़ा पहनने का तरीका, चाहे जिन कारणों से प्रभावित हो, either historical, geographical, social social और इकोनॉमिक, ये क्या करते हैं? अंततः हमें एक बहुत ही समृद्ध इतिहास प्रदान करते हैं। पूरी दुनिया में हमारे यहाँ की अनेकता की नाम ली जाती है। इसकी अनेक प्रकार की रीति रिवाज, परंपरा का पूरी दुनिया में बड़े गर्व के साथ नाम लिया जाता है कि इंडिया में इतने प्रकार के लोग रहते हैं, इतने प्रकार की खान पान है, वेशभूषा है, तो हम लोग को भी अपना सर गर्व से ऊंचा करके कहना चाहिए वी आर इंडियन। तो ये ग्लोरियस पास्ट इतिहास में हमें बड़ी ये बड़ी ही समृद्ध इतिहास प्रोवाइड करता है एंड रिच कल्चरल हेरिटेज और धनी सांस्कृतिक विरासत भी प्रोवाइड करता है, चाहे कारण जो भी हो, जिन कारणों से हो हमारे यहाँ अनेकताएं हैं, चाहे आपको कारण बहुत सारे ऊपर बताए गए। This has paved the way for unity in diversity, और यह जो है वो विविधता में एकता का मार्ग प्रशस्त करती है। पेव्ड मीन्स मार्ग प्रशस्त, पेव the way means मार्ग प्रशस्त करना, पहले भी बताए हैं। तो ये चीज़ें हमें और आगे बढ़ने का, इसी विविधता के साथ हमें और आगे बढ़ने का, यूनिटी के साथ रहने का मार्ग प्रशस्त करती है। Let's student we see unity in diversity. अब हम यूनिटी इन डाइवर्सिटी को देखते हैं। The Indian unity is not something impose from outside. Bharat की जो यूनिटी है वो कहीं भी बाहर से नहीं लाई गई है, बाहर से कोई लादा नहीं है। भारत की एकता को किसी ने ज़बरदस्ती लादने की कोशिश नहीं की है। It is the outcome of our appreciation and tolerance for different beliefs. ये जो है हमारा किसका नतीजा है? आउटकम मीन्स नतीजा या परिणाम होता है, और एप्रिसिएशन मीन्स सराहना और टॉलरेंस मीन्स सहनशीलता होता है। तो ये किसका परिणाम है? हम हमें जो सराहा जाता है पूरे इंडिया में, हमें जो हमारी जो हमारे देश की सराहना की जाती है, या भारत की जो सहिष्णुता है, सहने की जो कला है, आदत है कि किसी भी तरह से जीने की आदत जो हमारे भारतवासियों के भारतवासियों के पास है। जैसे आज ही आप कोविड नाइन्टीन के दौरान देख लीजिए, पूरे दुनिया में इंडिया जो है अव्वल पोजीशन पे है सेफ रहने के मामले में, तो किसी भी तरह से रहता है। तो ये जो सहिष्णुता है for different beliefs and customs of India. अब किन चीज़ों के लिए भारत की ये जो सराहना या सहिष्णुता है वो आपका टेक्स्ट बुक में जो लिखा है मैं उसे बता दूं, किन चीज़ों के लिए इन्हें सराहना मिलती है और सहिष्णुता है। डिफरेंट बिलीफ्स, विभिन्न प्रकार के विश्वास and customs of India, Bharat के रीति रिवाज, कस्टम्स मीन्स रीति रिवाज होता है, तो भारत की रीति रिवाजों के प्रति, विभिन्न विश्वासों के प्रति इनका जो विश्वास है, सहिष्णुता है, इनकी जो सराहना है, ये उसी का नतीजा है कि भारत में लोग यूनिटी के साथ रहते हैं। In fact India's unity in diversity is a unique feature. वैसे तो भारत की जो एकता, विविधता में एकता है, वो एक अद्भुत यूनिक फीचर मीन्स अद्भुत स्वरूप है, which has always been our source of strength, जो कि हमेशा से हमारा आ, मजबूती का स्रोत रहा है। भारत का जो ये यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाला अद्भुत फीचर है वो हमें मजबूती प्रोवाइड करता है। For example the harvest festival are celebrated all over the country at the time of harvesting the crops. आप देखते हैं कि चाहे नाम फेस्टिवल्स के अलग अलग भले ही हों, लेकिन जब फसल पकने का सीजन होता है जिस स्टेट में, जिस मंथ में, उस मंथ में हार्वेस्ट फेस्टिवल मनाया जाता है। अब जैसे आप एग्जाम्पल के नाम पर भी आप इसको देख सकते हैं कि the happiness of farmers is express through festival like Baisakhi in Punjab. अब अब फसल घर में लाने की खुशी में, फसल कटाई और पकने की खुशी में जो फार्मर लोगों की खुशी दिखाई देती है वो क्या मनाते समय, बैसाखी इन पंजाब, पंजाब में Baisakhi, Onam in Kerala and Pongal in Tamil Nadu. हम अपने अगर बिहार की बात करें तो दोनों सीजन, चाहे रबी फसल, रबी फसल जिसमें चना गेहूं होता है या तिलहन दलहन, और खरीफ फसल जिसमें चावल उगता है उसे हम लोग कहते हैं। तो रबी और खरीफ दोनों सीजन में हमारे बिहार में भी दो फेस्टिवल मनाए जाते हैं, एक मकर संक्रांति और एक बिसुआ। बिसुआ में जिसमें सत्तू खाते हैं हम लोग, और मकर संक्रांति जिसमें चूड़ा गुड़ और दही खाते हैं। हमारे यहाँ भी यह फसल कटने की खुशी में ही मनाई जाती है और भी कुछ कारण वैज्ञानिकों के द्वारा बताए जाते हैं इन सब फेस्टिवल को मनाने के लिए, लेकिन मूल रूप से हमारे बिहार के निवासी फसल की कटाई की खुशी में इसे मनाते हैं। तो अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग हार्वेस्टिंग फेस्टिवल मनाया जाता है। तो ये आप एक एग्जाम्पल देखें कि ये कंट्री में कैसे हार्वेस्टिंग क्रॉप हार्वेस्टिंग फेस्टिवल मनाया जाता है। सिमिलरली अब हम आगे देखेंगे गरबा नृत्य ऑफ गुजरात। गुजरात का नृत्य गरबा है। Bihu dance in Assam, Ghoomar of Rajasthan and vividly reflected. Vividly reflected, vividly का मतलब होता है आपको सजीव ढंग से, मतलब बड़ी ही सजीवता के साथ जीवंत तरीके से reflect the culture and tradition of the communities of the region. अब ये जो है वो किसी भी क्षेत्र की, वहाँ की, अब घूमर राजस्थान का होता है तो वहाँ की परंपराओं को उस घूमर में शो किया जाता है कि लोग कैसे रहते हैं अपने घरों में, किस तरह से कार्य करते हैं। तो ये उनके घर का जो कल्चर, संस्कृति और ट्रेडिशन जो परंपरा हुआ वो शो करता है। बिहू डांस में भी जो असम का है वहाँ भी उनके रहने सहने की कला को उस डांस के माध्यम से दिखाया जाता है। तो ये किसी भी कम्युनिटीज़, किसी क्षेत्र की समुदाय की जो संस्कृति और ट्रेडिशन होता है उसको शो करते हैं बड़ी जीवंत तरीके से। अब the richness of Indian tradition lies in the beliefs. यहाँ कह रहा है the richness of Indian tradition, Bharat की जो परंपरा की समृद्धता रही है, समृद्धि मीन्स धनी, धनी होना, तो the richness of Indian tradition lies in the beliefs that all cultures are equal. Bharat की परंपरा इतनी समृद्ध है जो हमें ये विश्वास दिलाती है कि भारत की जो संस्कृति है वो सारी संस्कृतियाँ बराबर है। वी इंडियन फील प्राउड, जैसे आपने ऊपर पढ़ा कि जब हार्वेस्टिंग फेस्टिवल मनता है तो सब लोग मनाते हैं, नाम चाहे जो भी अलग हो, तो इस तरह से हमारे कल्चर इक्वल हुए कि नहीं हुए। तो we Indians feel proud of our rich cultural heritage. हम सभी भारतीयों, भारतीय जो हैं वो अपने धनी सांस्कृतिक विरासत पर गर्व करते हैं। Our respect and faith in this equal diversity has kept the India united and integrated. ये जो हमारा विश्वास और आदर है हमारी संस्कृति के प्रति, वो कल्चरल डाइवर्सिटी, हमारी सांस्कृतिक विविधता के प्रति हमारी जो आदर और विश्वास है वो केप्ट इंडिया, भारत के लोगों को क्या रखती है, यूनाइटेड एंड इंटीग्रेटेड, भारत के लोगों को एक और संपूर्ण बना करके रखने में काम करती है। Thanks students, and in next class we have to start different topic.